हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Allahabad Study में। आज हम आपको दैनिक रोजगार समाचार 27 अक्टूबर की विद्यार्थी जीवन संबंधित जो भी खबरें हैं उसको डिटेल से आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की कौन-कौन सी महत्वपूर्ण खबर है। तो देखिए, सबसे पहली खबर है कि UP triple S C A N M भर्ती पर रोक, हाईकोर्ट। देखिए, हाईकोर्ट ने, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ए एन एम की भर्ती जिसकी ज्वाइनिंग जो है इकतीस अक्टूबर को होने वाली थी उस पर रोक लगा दी है। कुछ ई डब्ल्यू एस के मैटर को लेकर कुछ विसंगति है जिसके कारण जो है UP triple S C A N M की भर्ती पर रोक लगा दी गई है। अब जब जल्द ही जब इस पर रोक हटेगी तभी जा कर के इसकी ज्वाइनिंग हो पाएगी, यानी ये भी भर्ती थोड़ा सा अब डिले होगी, क्योंकि इसमें ई डब्ल्यू एस के मैटर को लेकर के कुछ विवाद था जिसके कारण अभ्यर्थी कोर्ट चले गए थे। इसके बाद हाई कोर्ट ने इस पर स्टे लगा दिया है। अब आगे बात करते हैं ctet 2022 ऑनलाइन फॉर्म शुरू। देखिए, ctet 2022 का ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं, हो जाएंगे 30 तारीख से। और इसमें इस बार यह व्यवस्था की गई है कि जिसको भी नज़दीक सेंटर चाहिए वो जो पहले फॉर्म फिलअप करेगा उसको पहले सेंटर दे दिया जाएगा जो नज़दीक का होगा। यानी इस बार जो है पहले आओ पहले पाओ के बेस्ट पर ही एग्जामिनेशन सेंटर बनेंगे ctet 2022 में। अब आगे बात करते हैं ssc CgL 2022 में तिरालीस हज़ार पदों पर होगी भर्ती। देखिए कि ssc CgL में पहले एक जानकारी आई थी कि इसमें जो है बीस हज़ार पदों पर वैकेंसी निकलेगी, लेकिन अब जो नया अपडेट आया हुआ है कुछ सोर्सेस के माध्यम से, उसमें ये बताया गया है कि तिरालीस हज़ार पदों पर जो है भर्ती इस बार सीजीएल के माध्यम से कराई जाएगी। यानी आप जान लीजिए कि इस बार जो है सीजीएल में तिरालीस हज़ार पदों पर भर्ती होगी। अभी जो सोर्स जो अपडेट नया अपडेट आ रहा है उसमें यही जानकारी मिल रही है कि सीजीएल 2022 के माध्यम से तिरालीस हज़ार पदों पर भर्ती कंडक्ट करवाई जाए, भर्ती कराई जाएगी। अब बात करते हैं सेतु निगम की। देखिए, यूपी निगम में जेई के 209 पद रिक्त हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश से ब्रिज कॉरपोरेशन लिमिटेड में जो है एक आरटीआई लगाई गई थी जिसे पूछा गया था कि अभी तक जेई सिविल के कितने पद रिक्त हैं, तो वहाँ से जवाब आया है कि जेई सिविल की अभी जो है 209 पद रिक्त चल रहे हैं। और अभी इसमें कोई भी वैकेंसी सेतु निगम में नहीं कराई गई है 2014 के बाद।
यानी 2014 से लेकर के 2022 के बीच में सेतु निगम में 209 पद अभी सिविल के रिक्त हैं और जेई सिविल के, और अब इस पर अभी तक कोई भर्ती नहीं करवाई गई है। अब आगे बात करते हैं कि UP triple S C upcoming result. देखिए कि यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से अगला जो रिजल्ट है वह लोअर पीसीएस का होगा और लोअर पीसीएस 2019 का इसका रिजल्ट आएगा। और अभी आप देखे होंगे कि लोअर पीसीएस 2022 का जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू हो गया है। तो यानी अगला जो रिजल्ट है वह लोअर दो लोअर पीसीएस 2019 का आएगा, तब जा कर के इसके बाद जो है जेई 2016 का रिजल्ट आएगा और जेई 2016 के रिजल्ट के बाद आपको लेखपाल भर्ती का रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कि वैकेंसी। देखिए जो वैकेंसी की बात है तो वैकेंसी के बारे में आप जान लीजिए कि वैकेंसी अभी तो बंदरगाह वैकेंसी का फॉर्म फिलअप हो रहा है और एक भूतत्व विभाग में वैकेंसी आई थी। भूतत्व विभाग के बाद जो है एक वैकेंसी जो है जूनियर असिस्टेंट की आ गई है। इसके अलावा एक वैकेंसी एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट की आएगी और साथ ही साथ एक वैकेंसी जो है टेक्निकल असिस्टेंट के अलावा एक वैकेंसी आपको अकाउंटेंट की देखने को मिलेगी। इतनी भर्तियाँ अभी जो है पेट 2021 के माध्यम से कराई जाएंगी, तब जाकर के कोई और तब तक पेट 2022 का रिजल्ट आ जाएगा, तो जाकर के पेट 2022 के बेस्ड पर भर्ती कराई जाएगी। अब कुछ और भर्तियों के बारे में बात करते हैं। जैसे देखिए कि centre for personnel talent management यानी सेप्ट्रम में सेप्ट्रम में stenographer, junior translation, stenographer, administration, store assistant, fire fireman इत्यादि के पदों पर जो है भर्ती का notification जारी हो गया है। इसका जो एग्जाम स्कीम है वह स्किल टेस्ट होगा और डिस्क्रिप्टिव नेचर का होगा। इसमें कुल मिलाकर के एक हज़ार इकसठ पदों पर जो है विज्ञापन जारी किया गया है डीआरडीओ में। यानी डीआरडीओ में क्लर्कियल ग्रेड के पोस्ट का फॉर्म आया हुआ है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन सात ग्यारह दो हज़ार बाईस से शुरू होगा और सात दिसंबर 2022 तक फॉर्म लिया जाएगा। क्योंकि अभी आपने देखा होगा इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग ग्रेड के तो फॉर्म आ गए थे डीआरडीओ में, लेकिन जो क्लर्कियल ग्रेड थे इसके फॉर्म नहीं आए थे। अब जो है क्लर्कियल ग्रेड के भी फॉर्म आ गए हैं। इसमें लगभग लगभग आप देख सकते हैं कि एक हज़ार इकसठ पदों पर विज्ञापन आया हुआ है और सात नवंबर से जो है ऑनलाइन आवेदन होगा।
अब देखिए कि भारत बी एस एन एल में कितने लोगों को वी आर एस दे करके सीटें कम की गई, उसके अपडेट अपडेट दिया हुआ है कि किस पोस्ट के कितने लोगों को वी आर एस यानी ज़बरदस्ती जो सेवानिवृत्ति है वही दे दिया गया है। इसकी पोस्ट हो चाहे नॉट इसकी पोस्ट हो। अब जो है सिर्फ इकहत्तर हज़ार चार सौ बयालीस अप्लीके अप्लीकेंट ही बचे हुए हैं। और देखिए जो इसमें बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है कि ई डब्ल्यू एस को लेकर के, उस पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है बहुत जल्द ही आने वाला है, क्योंकि सुनवाई जो है ख़त्म हो चुकी है, बस इसके फैसला सुरक्षित रखा गया, जल्द ही इसका फैसला आ जाएगा। और ये देखिए जो मैंने बताया था कि S S C C G L में 2022 में तिरालीस हज़ार के करीब पदों पर भर्ती होगी, उसी के बारे में ये जानकारी दी गई किस किस पद पर किस किस विभाग में कितने कितने पद जो है रिक्त हैं। इन सब का अगर डाटा मिलाया जाए तो लगभग लगभग सैंतीस हज़ार कुछ पदों पर भर्ती कराई जाएगी सीजीएल में। आगे जानकारी है कि P G I M E R recruitment 2022 यानी P G I M R में एक सौ सैंतीस पदों पर होगी भर्ती। Post graduate institute of medical education and research में चंडीगढ़ में सीनियर रेजिडेंट, जूनियर सीनियर प्रदर्शन आदि के पोस्टों पर जो है एक सौ सैंतीस पदों पर वैकेंसी कराई जाएगी। अब आगे बात करते हैं N T A S S I दो हज़ार बाईस सैनिक स्कूल में एडमिशन के लिए 30 नवंबर तक करें आवेदन, परीक्षा तिथि घोषित करा। सैनिक स्कूल में छठी से नौवीं कक्षा में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि जारी कर दी गई है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी 30 नवंबर तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। कोरोना के बाद पहली बार सैनिक स्कूल में एडमिशन लिया जा रहा है। अब आगे बात करते हैं रक्षा मंत्रालय 2022 भर्ती, इंडियन आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स में ग्रेजुएट इंजीनियरों की ग्रेजुएट युवाओं की भर्ती। देखिए कि 419 पदों के लिए मटेरियल असिस्टेंट की भर्ती का notification आया हुआ है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में। और एक बात और है कि सीजीएल दो हज़ार बाईस दो हज़ार बीस का जो रिजल्ट है इसी हफ्ते आ जाएगा S S C dot N I C dot in की वेबसाइट पर। अब कहा कि एफ एस ओ में के 200 पदों पर भर्ती, कैंडिडेट 1 नवंबर से करें अप्लाई, 30 नवंबर तक लास्ट डेट। राजस्थान लोक सेवा आयोग खाद्य सुरक्षा ऑफिसर के 200 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया 1 नवंबर शुरू हो जाएगी। आवेदन की आखिरी तिथि 30 नवंबर है।
और जैसा कि मैंने आपको बता दिया था पहले ही कि देखिए ये लखनऊ भारत समाचार की खबर है कि यूपी में एएनएम के नौ हज़ार पदों पर भर्ती पर लगी रोक। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एएनएम के नौ हज़ार दो सौ बारह पदों पर लगाई रोक। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट में अपूर्ण जानकारी याचिकाकर्ता ने की थी रिट। जस्टिस आलोक माथुर की पीठ ने यूपी ट्रिपल एस की भर्ती पर लगाई रोक। यहाँ देखिए कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एएनएम के नौ हज़ार दो सौ पदों पर भर्ती पर लगाई रोक। तो आप देख लीजिए कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एएनएम की भर्ती पर जो है रोक लगा दी है। सो थैंक यू, धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर लाइक जरूर करिए और इसके संबंध में कोई भी अपडेट हो जानकारी चाहिए तो हमसे पूछते रहिए। Thank you.